हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मेरा नाम है नमन और आज की इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप ओपन कर सकते हैं एक भारतीय सेविंग bank account. और फ्रेंड्स ये जो bank account है ये सिर्फ दो मिनट में ओपन हो जाता है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आपको ये bank account open करने के लिए किसी भी bank account में जाने की, फिजिकली कोई जाने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। सारा काम फ्रेंड्स आपका आपके मोबाइल फ़ोन से ही हो जाएगा और फ्रेंड्स सारी बैंकिंग आपको अपने मोबाइल फ़ोन से ही करने को मिल जाएगी। साथ ही फ्रेंड्स आपको इस bank account में कोई भी मिनिमम बैंक अमाउंट मेंटेन करने की कोई ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स ये bank account zero balance account है। फ्रेंड्स आपको इस bank account में एक भी रुपए खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है। फ्रेंड्स इस bank account में आपका जो भी अर्निंग का पैसा है वो आप इस bank account में ले सकते हैं। और फ्रेंड्स कितने भी बार आप विड्रॉल भी कर सकते हैं, तुरंत विड्रॉल भी कर सकेंगे आप इस bank account में। फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप दो मिनट में अपना bank account कैसे ओपन कर सकते हैं। फ्रेंड्स ये जो भारतीय सेविंग bank account है ये आप घर में घर बैठे ही ओपन कर सकते हैं, कहीं भी आपको चल के जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और केवाईसी भी फ्रेंड्स आपको किसी भी मोबाइल फ़ोन से वीडियो केवाईसी के ज़रिए आप इसकी केवाईसी कर सकते हैं। आपको बैंक में चल के जाने की फ्रेंड्स कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। फ्रेंड्स इस भारतीय सेविंग bank account का नाम है Kotak Mahindra eight double one bank account. Friends ये bank account आपका खुलता है भारत में शामिल कोटक महिंद्रा बैंक में। ये अकाउंट आपका ओपन होता है। ये बैंक की फ्रेंड्स पूरे भारत में 1500 से ज़्यादा ब्रांचेस हैं और 2500 से ज़्यादा खुद के एटीएम हैं। 100% फ्री में फ्रेंड्स ये bank account open होता है। फ्रेंड्स साथ में इस bank account में आपको एक वर्चुअल डेबिट कार्ड भी मिलता है, जिससे फ्रेंड्स आप किसी भी बैंक के एटीएम में अपना पैसा विड्रॉल कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब आपको इस वीडियो के ज़रिए बताते हैं कि कैसे आप अपना दो मिनट में भारतीय सेविंग बैंक खोल सकते हैं। और तो चलिए फ्रेंड्स अब स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। फ्रेंड्स जैसे ही आप वेबसाइट ओपन कर लेंगे, मैं इस वेबसाइट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। डिस्क्रिप्शन में जाके आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे और जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स आप ये वाली वेबसाइट पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे। ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी फ्रेंड्स। यहाँ पर आपको यहाँ दिख भी रहा होगा get your Kotak eight one one saving account in a few minutes right from your home. Friends ये बोल रहे हैं कि आप अपना Kotak eight one one saving account open कर सकते हैं कुछ ही मिनट्स में और वो भी घर बैठे। सो, यहाँ पर आपको let's get started में यहाँ पर आपको यहाँ नीचे साइड में एक बॉक्स दिख रहा होगा your full name, यहाँ पर आपको अपना नाम डाल देना है जो आपके आधार कार्ड में आपका नाम रहता है।
साथ ही नीचे फ्रेंड्स आप अपना मोबाइल नंबर डाल देंगे, जो आपका मोबाइल नंबर आधार कार्ड से रजिस्टर है, या फ्रेंड्स जो भी आपके पास मोबाइल नंबर है यहाँ पर आप उसे डाल देंगे और नीचे आपको ईमेल आईडी डाल देना है। सो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सारी डिटेल्स फिल करने के बाद ये आपको जो दो बॉक्स दिख रहे होंगे इन बॉक्स पे क्लिक करना है और ओपन नाउ बटन पे क्लिक करना है। सो ये सारी डिटेल्स फिल कर लेते हैं और आगे की प्रोसेस बताते हैं आपको। जैसे ही फ्रेंड्स आप ओपन नाउ बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको आपके जो मोबाइल नंबर आपने शुरुआत में डाला उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी आपको यहाँ फिल कर देना है फ्रेंड्स। बाय डिफ़ॉल्ट अगर मैसेज नहीं आता है सो यहाँ पर आप क्लिक करके सेंड ओटीपी पे भी ओटीपी को फिर से बुला सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स आप अपने व्हाट्सअप नंबर या कॉल के ज़रिए भी ओटीपी पा सकते हैं। सो यहाँ पर अभी ओटीपी डाल देंगे जो हमारे मोबाइल नंबर पे आया है। ओटीपी डालने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ नेक्स्ट वाली बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही फ्रेंड्स आप अपना मोबाइल नंबर डाल के नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको एक नेक्स्ट पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आपको do you agree to voluntary use your Aadhaar details to open your Kotak eight double one account. So friends यहाँ पर आपसे बोल रहा है कि अकाउंट ओपन करने के लिए यहाँ पर आपसे आधार की डिटेल्स ली जाएंगी कोटक महिंद्रा बैंक का eight double one account open करने के लिए फ्रेंड्स। सो यहाँ पर आपको इसे यस वाले बटन पे क्लिक कर देना है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपका एक नया पेज ओपन हो जाएगा। जैसे ही आप ये सारी डिटेल्स भर देंगे, यहाँ पर आपको योर डिटेल्स करके एक पेज दिख रहा है। यहाँ पर आपको इंटर पैन कार्ड नंबर दिख रहा है, तो यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर डाल देना है। साथ ही नीचे फ्रेंड्स आपको इंटर आधार नंबर दिख रहा होगा, तो यहाँ पर आप अपना आधार नंबर फिल कर देंगे और दोनों डिटेल फिल करने के बाद आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। रेड फ्रेंड्स आपको नीचे रेड कलर का नेक्स्ट बटन दिखेगा, उस बटन पे आपको क्लिक कर देना है और नेक्स्ट कर देना है। सो यहाँ पर डिटेल फिल कर देते हैं और आगे बताते हैं आपको। देखिए फ्रेंड्स जैसे ही आप नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा एक डिक्लेरेशन बॉक्स, तो इस बटन पे आपको कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इस ये जैसा पेज आपको शो होगा इस टाइप का। सो यहाँ पर आप कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। फ्रेंड्स यहाँ पर आप जब कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो अगर आपका आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर अगर लिंक है तो फ्रेंड्स आपको ये वाली प्रोसेस रहेगी। और मान लीजिए अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, सो फ्रेंड्स वो प्रोसेस भी मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो में। सो आगे बताएंगे आपको कि कैसे अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप इसे कैसे आगे प्रोसेस करेंगे। सो यहाँ पर अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर है तो आप कोटक महिंद्रा बैंक का एट वन वन वाला अकाउंट कैसे ओपन करेंगे, मैं उस वो वाली प्रोसेस अभी आपको बता रहा हूँ। आगे मैं इसी वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप आगे कैसे प्रोसेस करेंगे अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो। सो यहाँ पर फ्रेंड्स आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उसमें ओटीपी आ गया होगा, तो वो ओटीपी को यहाँ पर आपको डाल देना है और कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है।
फ्रेंड्स, यहाँ पर आप ओटीपी डालने के बाद कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स, आप नेक्स्ट विंडो में देखेंगे कि यहाँ पर provide your mobile number linked to Aadhaar. So friends, यहाँ पर आपको बोला जा रहा है जो आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है वो आपको यहाँ पर डालना है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप वो मोबाइल नंबर को फिल कर देंगे जो आपके आधार कार्ड से लिंक है और उसके बाद आप कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स, उसके बाद आपको यहाँ पर your address in Aadhaar record यहाँ पर एक पॉइंट दिख रहा होगा। देखिए नेक्स्ट स्टेप पे हम बढ़ चुके हैं, सेकंड वाले पॉइंट पे आ गए हैं। नीचे आपको आपका एड्रेस दिख जाएगा, जो एड्रेस आपने आपके आधार कार्ड से, फ्रेंड्स सपोज मैंने अभी अपने आधार कार्ड में जो नंबर मोबाइल नंबर लिंक था उसके ज़रिए किया है, तो यहाँ पर मेरा आधार नंबर में जो डिटेल डली थी, जो भी आधार कार्ड से मेरे एड्रेस था वो सारा एड्रेस यहाँ पर शो कर दिया गया है। फ्रेंड्स, अगर आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो फ्रेंड्स आप बाकी की डिटेल आपको खुद भरना पड़ेगा, आपको एड्रेस पूरा भरना पड़ेगा। फ्रेंड्स, वो प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो में। सो यहाँ पर मैंने अपने आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर डाला और उस पर ओटीपी जो आया था उसको फिल करने के बाद कोटक महिंद्रा बैंक के एट डबल वन वाले अकाउंट में फ्रेंड्स यहाँ पर डायरेक्टली एड्रेस सारा शो हो गया है जो आधार कार्ड में था। उसके बाद फ्रेंड्स आपको ये आधार कार्ड के डिटेल्स को जो आपके एड्रेस डला है उसको चेक करने के बाद कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देखेंगे एक नेक्स्ट पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पर tell us about yourself, आपके बारे में कुछ पूछी जा रही जानकारी पूछी जा रही है। सो यहाँ पर आपको जेंडर चुन लेना है फ्रेंड्स। जेंडर यहाँ पर देखिए जैसे आधार कार्ड में आपने डिटेल डाला था उसी के हिसाब से यहाँ पर जेंडर अपने आप ले लिया है। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है जैसे मैंने आपको बताया तो यहाँ पर आपको फिल करना पड़ेगा। ऑक्यूपेशन में फ्रेंड्स यहाँ पर आप क्या व्यवसाय करते हैं वो आपको यहाँ पर बता देना है। अगर आप कुछ नहीं करते, सैलरीड हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, प्रोफेशनल हैं, होम मेकर हैं, रिटायर्ड हैं और स्टूडेंट हैं, तो यहाँ से आपको चुन लेना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर कुछ नहीं करा जाता, जैसे आप घर में खाली हैं सो आपको यहाँ पर होम मेकर पे चुन लेना है। यहाँ पर आप फादर्स नेम में आप अपने पिताजी का नाम डाल देंगे, आपके फादर्स का नेम डाल देंगे। नीचे आपको डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है और एनुअल इनकम में यहाँ पर आपको एनुअल अपनी इनकम डाल देना है। यहाँ से देखिए लेस देन टू लैक्स भी डाल सकते हैं आप और उससे ऊपर है तो वो भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो फर्स्ट वाला यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आपको मदर्स मेंटेड नेम यहाँ पर डाल देना है, जो आपकी माता जी का नाम है वो यहाँ पर आप डाल देंगे। और नीचे आपको मैरिटल स्टेटस में यहाँ सिंगल है या मैरिड है, सो यहाँ पर दोनों ही चीज़ें दी गई हैं तो इनमें से सिलेक्ट कर लेंगे। सो डिटेल फिल करने के बाद फ्रेंड्स चेक करने के बाद आपको एक नेक्स्ट बटन दिखेगा, यहाँ पर नेक्स्ट बटन पे आप क्लिक कर देंगे। फ्रेंड्स जैसे ही आप नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको पूछा जाएगा do you want to add a nominee for your account below.
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको पूछा जा रहा है कि आप अपने अकाउंट से जो आप कोटक महिंद्रा बैंक का एट डबल वन का अकाउंट ओपन करेंगे, सो यहाँ पर आप उसके अकाउंट के लिए अपने एक नॉमिनी को ऐड करना चाहते हैं। सो यहाँ पर आप यस या आई डू इट लेटर, आप दोनों ही ऑप्शन दिए गए हैं, तो यहाँ पर यस कर देंगे हम और एक नॉमिनी ऐड कर लेंगे अपने अकाउंट के लिए। यहाँ पर आपको नॉमिनी का नेम डाल देना है, नीचे आपको रिलेशनशिप विद अकाउंट होल्डर यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, जो अकाउंट होल्डर है उसका क्या रिलेशनशिप है जो आप नॉमिनी सिलेक्ट कर रहे हैं। नीचे आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है और डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद आपको कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अगर फ्रेंड्स आप जो नॉमिनी ऐड कर रहे हैं, आप ध्यान रखेंगे अगर वो माइनर है, मतलब 18 एज के नीचे है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आपको गार्जियंस की डिटेल भी ऐड करना पड़ेगा। यहाँ पर उनके फादर्स का नेम और मदर का नेम डालना पड़ेगा फ्रेंड्स। और अगर फ्रेंड्स अगर आप जो नॉमिनी सेलेक्ट कर रहे हैं अगर वो 18 एज के ऊपर है तो यहाँ पर आपको गार्जियंस डिटेल फिल करने के लिए ऑप्शन नहीं आएगा। सो जो मैंने अभी नॉमिनी फिल करा है फ्रेंड्स, वो अगर वो एज 18 के अंडर है तो यहाँ पर उनकी डिटेल्स डाल देंगे, उनके जो गार्जियंस की डिटेल है। और यहाँ पर एड्रेस फिल करने के बाद फ्रेंड्स आपको कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना है।
अब फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ये ऑप्शन दिखेगा योर प्रोफाइल का, और साथ ही उसके साइड में आपको अपडेट की बटन भी दिख रही है। सो अगर आपको लगता है आपकी इन्फॉर्मेशन गलत है या आपने कहीं मिस्टेक कर दी है, सो यहाँ पर अपडेट वाले बटन पे क्लिक करके आप सही भी कर सकते हैं। कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ एक डिक्लेरेशन का बॉक्स खुल जाएगा। यहाँ पर आपको तीन पॉइंट दिख रहे होंगे, कंटिन्यू बटन पे इससे भी क्लिक कर देना है आपको। नेक्स्ट प्रोसेस में friends where can we meet you, आपसे ये पूछा जा रहा है कि हम आपसे कहाँ मिल सकते हैं। सो यहाँ आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, एनी कोटक महिंद्रा ब्रांच, या आप कहीं पर भी ब्रांच में करवा सकते हैं वेरिफिकेशन, या कम्युनिटी से में करवा सकते हैं। तो एनी कोटक महिंद्रा बैंक मैंने सेलेक्ट कर लिया। नीचे भी आपको लिखा हुआ दिख रहा होगा यू कैन विजिट, आप यहाँ पर आके बैंक में ब्रांच में आके सेट कर सकते हैं अपनी केवाईसी को। साथ ही यहाँ आपको आपको एड्रेस दिख रहा होगा, नेक्स्ट वाले बटन पे फिर से आपको क्लिक कर देना है। देखिए रेड कलर के बटन पे यहाँ पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट पेज में set your mobile banking MPIN यहाँ पर आपको एक सेट कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आप एम पिन जो बनाएंगे वो छः डिजिट का रहेगा और सिक्स नंबर कैरेक्टर ओनली यहाँ पर लिखा है। उसके साथ ही आपको यहाँ पर देखिए और भी ऑप्शन दिखेंगे, नो रिपीटेड नंबर लाइक आप डबल वन सेलेक्ट नहीं कर सकते और one two three four six भी आपको यहीं पर नहीं रखना है। सो यहाँ पर आप नंबर का सिक्स डिजिट का एक एम पिन बना के कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे। सो यहाँ पर अब हम एक एम पिन बना लेते हैं फ्रेंड्स। एक एम पिन आपको यहाँ पर सेट कर लेना है सिक्स डिजिट का। तो अब मैं यहाँ पर एक एम पिन बना लेता हूँ। एम पिन बनाने के बाद फ्रेंड्स आपको कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ I would like to use my prepaid card for, देखिए यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है इसे और कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप फ्रेंड्स को कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए welcome to eight double one club और जिसका आपने अकाउंट खोला है उनका नाम आ गया है फ्रेंड्स, और सारी details, your account number, your C R N number, साथ ही आपको यहाँ पर I F S C code भी मिल जाता है। और ये आपका पूरी डिटेल्स को उसको आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, सेव कर लेना है फ्रेंड्स। यही आपकी अकाउंट की डिटेल्स हैं।
देखिए फ्रेंड्स, नीचे साइड में आपको यहाँ डेबिट कार्ड भी दिख जाएगा कोटक महिंद्रा बैंक का। ये वर्चुअल डेबिट कार्ड।